विद्युत जामवाल अभिनीत फिल्म COMMANDO 3 इन दिनों बॉक्स ऑफिस पर जमकर कमाई कर रही है। एक्शन और राष्ट्रभक्ति से भरी यह फिल्म लोगों का काफी मनोरंजन भी कर रही है, लेकिन इस फिल्म ने इंदौर के पहलवानों का मनोरंजन करने के बजाय उन्हें नाराज कर दिया है। आखिर इस फिल्म से क्यों नाराज हैं इंदौरी पहलवान, देखिए इस खास रिपोर्ट में। बॉलीवुड अभिनेता विद्युत जामवाल की action thriller movie Commando 3 box office पर तहलका मचाए हुए है। सिनेमा थिएटरों में दर्शकों की उमड़ रही भीड़ फिल्म की सफलता को दिखाती है, मगर इस फिल्म के एक दृश्य से इंदौर के पहलवान बेहद नाराज हो गए। उन्होंने फिल्म से इस सीन को हटाने संबंधित एक ज्ञापन प्रशासन को सौंपा। दरअसल फिल्म के एक दृश्य में अखाड़े के एक पहलवान को पास के ही स्कूल में पढ़ रही छोटी सी बच्ची की स्कर्ट खींचते हुए दिखाया गया है, जिसे अभिनेता विद्युत जामवाल अखाड़े के सभी पहलवानों के पिटाई करते हुए बचाते हैं। पहलवान अपने इसी नकारात्मक छवि से नाराज हैं। पहलवान राम यादव ने मीडिया को बताया कि इस फिल्म के माध्यम से पहलवानी और पहलवानों की गलत छवि गढ़ी जा रही है। वहीं कुश्ती सम्राट पत्रिका के संपादक प्रकाश शुक्ला ने फिल्म COMMANDO 3 पर पहलवानों का चरित्र हनन करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि पहलवान इस नकारात्मक छवि से आहत हैं।
सर बहुत बड़ी नाराज़गी इसमें सर, इसमें बहुत गलत दिखाया पहलवान के बारे में। पहलवान ये कभी नहीं करते, पहलवान तो बहुत बच के चलते इन चीज़ों तो करते ही नहीं सर। सर ये विद्युत जामवाल की मूवी है COMMANDO 3।
COMMANDO 3
मांग ये है कि जो सीन दिखाया है ये बहुत गलत है, पहलवान पर भी छवि गलत जाती है, पहलवान कभी ये कर नहीं सकते सर।
सीन हटाने की मांग कर रहे हैं।
हटाने हटाने की सीन।
COMMANDO 3 फिल्म अभी रिलीज हुई है, उसमें पहलवानों का चरित्र हनन किया गया है। पहलवान चरित्रवान होता है और हनुमान जी का उपासक होता है। इसमें फिल्म में हनुमान जी का चित्र भी दिखाया गया है और पहलवान को क्या नाम से अश्लील हरकत करते हुए दिखाया गया है, जो उसके चरित्र नहीं होता है। तो पहलवानी जगत में गलत संदेश जा रहा है और पहलवान इससे आहत हैं। हम लोगों का ये मांग है कि इस दृश्य को हटाया जाए और हटा के रिलीज हो।
फिल्म का उद्देश्य किरदारों के द्वारा निभाए गए रोल से किसी को आहत करने की भावना नहीं होती है। ऐसे में लोगों को समझना चाहिए कि रोल या दृश्य केवल फिल्म तक ही सीमित रहता है। जिस तरह फिल्म की दुनिया में खलनायक बनने वाले इंसान वास्तव में खलनायक नहीं होते। Bureau report, MP news, Indore.